पर्मेन जो एक most popular anime series है बट क्या आपको पता है जब पर्मेन को 1967 में पहली बार जैपान में broadcast किया गया था तब इसके animation quality इतनी खराब थे कि इसे सिर्फ एक साल तक ही चला गया अब ऐसा क्यों और इस series में हमें 4 की जगे 5 पर्मेन दिखाए गया थे और जिस animation studio ने इसको produced किया उस animation studio ने इसके सारे information कायब कर दिया है अब ऐसा क्यों तो अगर आपको भी इसका answer जानना है तो इस video को लास तक देखना मत बूलना सो दोस्तो 2 April 1967 को जपान में पहली बार पर्मेन को broadcast किया गया और सिर्फ एक साल चलाने के बाद 14 April 1968 को बंद कर दिया गया विकोज एक तो यह black and white animation था और साथ में इसकी animation and voice quality दोनों ही खराब दे अब तुम सोच रहोंगे कि भाई 1967 में अच्छे equipment just like Mike और अच्छे studio नहीं होंगे इसलिए इसकी animation quality खराब है तो ऐसा कुछ नहीं है तुमने जंगल बुक तो देखी होगी जो 18 October 1967 में रिलिस्ट की गई थी अब मुझे यह बताने की जुरूत नहीं है कि जंगल बुक के animation and voice quality कितनी अच्छी थी और साथ में यह color animation था अब 1967 के परमेन को सिर्फ एक सीजन चलाए गया जिसमें 54 अपिसोड थे और उसे भी 14 April 1968 को closed कर दिया गया अब ऐसा क्यों तो दिखूं 1967 के परमेन को TMS Entertainment Studio ने प्रडूस्ट किया अब मैं ऐसा नहीं कहा रहा हूं कि TMS Entertainment Studio खराब था नहीं यह स्टूडियो जपान की oldest and most famous एनिमे स्टूडियो है क्योंकि इसने बहुत सारे अच्छे एनिमे प्रडूस्ट किये और साथ में इसने बहुत सारे वेस्टन एनिमेट्ट सिरीज को भी प्रड करना पड़ा अब तुम गूगल पर 1967 पर्मेंट के बारे में सर्च करोगे तो सिर्फ तुम्हें फर्स्ट एपिसोड मिलेगा और साथ में ब्लैक और वाइट फोटो और अगर आप 1967 पर्मेंट TMS Entertainment सर्च करोगे तो आपको सिर्फ TMS Entertainment के बारे में दिखेगा 1967 पर्मेंट के बारे में नहीं क्योंकि इस स्टूडियो ने 1967 की सारी इन्फोर्मेशन गायब कर दिये अब यह ऐसा क्यों यह तो मुझे भी नहीं पता अब बात करते हैं 1960 के और आज के पर्मेंट में हमें फोर पर्मेंट दिखाये जाते हैं बट 1967 में फाइब पर्मेंट भी देखने को मिला था जो दो साल का बच्च्च था जिसका नाम पाबो था और साथ में इसने मिट्सोर जो फ़र्स्ट पर्मेंट है उसकी आडिटेटर था कंपेर तो आज की कॉपी रोबोट्स में और यार हमें कबाव और साबो को 1967 में काफी गुस्सेल की तरह दिखाये गया है और अगर कंपेर करें आज की तो और मिची को तो इन्होंनों पूरी तरह ही चेंज कर दी गया तो यार मुझे इसका सिर्फ फर्स्ट एपिसोड मिला जिसमें इतने ही करेक्टर्स दिखाएगे और इसलिए मुझे इसके बार में जादा कुछ नहीं पता जब यह 1967 पर्मेंट क्लोश्ट हुआ तो 1980 में मतलब 12 साल के बाद फूजी को फूजियो का एक स्पेशल एपिसोड कलर एनिमेशन में रिलिस्ट के गया जिसका नम जिसमें फूजियो के थ्री मोस्ट फेमस एनिमे की कॉलाइब एपिसोड था जिसमें पर्मेंट का मास्क ब्लैक था जो आज नीला है फिर 4 अप्रेल 1983 को सैन आई एनिमेशन स्टूडियो ने औरिजनल पर्मेंट को कलर और अच्छे क्वाल्टी में प्रडूस्ट किया जिस मिलते नेक्स्ट वीडियो में